साथियों, यूपी के लोग भूल नहीं सकते कि पहले यहां किस तरह के गोटाले होते थे, किस तरह राज काज को प्रष्ठाचारियों के हवाले कर दिया गया था आज योगी जी की सरकार पूरी इमानदारी से यूपी के विकास में जुटी हुई है एक दौर था जब यहां शाचन प्रशाचन गुन्डों और माफियाओं की मनमानी से चलता था लेकिन अब वसूली करने वाले माफिया राज चलाने वाले सलाखों के पीछे हैं मैं पश्चिम उत्तरप्रदेश के लोगों को विशेश तोर पर याद दिलाना चाहता हूँ इसी छेत्र में चार-पांच साल पहले परिवार अपने ही घरों में डर करके जीते थे बहन बेटियों को घर से निकलने में स्कूल कॉले जाने में डर लगता था जब तक बेटियां गर वापस ना आये माता पिता की सांसे अटकी रहती थी जो माहोल था उसमें कितने ही लोगों को अपना पुस्तेनी गर छोड़ना पड़ा पलायन करना पड़ा आज यूपी में कोई अपरादी ऐसा करने से पहले सो बार सोचता है योगी जी की सरकार में गरीब की सुनवाई भी है गरीब का सम्मान भी है योगी जी के नेत्रूतों में यूपी की बदलती कारेशाली का एक बहुत बड़ा प्रमान है सबको वैक्सिन मुप्त वैक्सिन अभ्यान उत्तर पदेश अभी तक आठ करोर से अधिक टीके लगा चुका है देश में एक दिन में सबसे जादा टीका करन का रेकॉर्ड भी यूपी के ही नाम है कोरोना के इस संकट कान में गरीब की चिन्ता सरगार की सरवोच्च प्रात्पिकता है कोई गरीब भूखा ना रहे इसके लिए महिनों से मुक्त अनाज दिया जा रहा है गरीबों को भूख मरी से बचाने के लिए जो काम दुनिया के बड़े बड़े देश नहीं कर पाए वो आज भारत कर रहा है ये हमारा उत्तर प्रदेश कर रहा है